रूस और यूक्रेनी के यूद के कारण भारत के गेहु निरियात में वित वर्ष 2022 में बारी उचाल आया है दैश्विक बजार में कम आपूरती के कारण गेहु की कीमतों में हुई बड़ोत्री के कारण अचानक भारती गेहु की मांग बढ़ गई है भारत से अब वो देश भी गेहु लेने लगे हैं जिन्हों ने पहले कभी भारत से गेहु नहीं लिया मार्च 2022 तक भारत ने 7.85 मिलियन टन गेहु का निर्यात किया है यह पिछले वितवर्ष के 2.1 मिलियन निर्यात से बहुत जादा है गेहु वेपार्यू का क्याना है कि पडोसी बांग्लादेश सहीत भारत कई देशों को गेहु निर्यात कर रहा है वित्वर्ष 2022-23 में भी गेहु निर्यात में यह तेजी बरकरार रहने की उम्मीद है बांग्लादेश के अलावा भारत ने डक्षिन कोरिया, श्रीलंका, उमान और कतर सहीत कई अन्य देशों को गेहु निर्यात किया है भारत ने जादतर गेहु 225 से 335 डॉलर प्रती डन के हिसाब से बेचा है मुंद्रा और कांडला पोर्ट पर गेहु कारगो की बहुत बीड लगी है रूस और यूक्रेइन में युद छिडने से दोनों देशों से आने वाले गेहु की सप्लाई ठप पड़ गई है इससे वैश्विक बजारों में गेहु की कीमतों में भारी इजाफा हुआ है रूस और यूक्रेइन मिलकर 29 फीजदी गेहु का निर्यात करते हैं गेहु निर्यात को लेकर भारत की गेहु की सबसे बड़े आयातक देश मिसर से बातचीत चल रही है गौर तलब है कि मिसर यानि की इजिप्ट दुनिया में गेहु का सबसे बड़ा आयातक देश है पहले वैर रूस और यूक्रेइन से गेहु खरीदता था लेकिन यूद के कारण अब वहां से गेहु की सप्लाई नहीं हो रही है इसके अलावा चीन, तुर्की, बोस्निया, सुडान, नाइजीरिया और इरान भी भारत से गेहु लेने के इच्छुक है दस महीनों में ही भारत के गेहु निर्यात में चार गुना बड़ावतरी हुई है रूस यूकरेन यूद के बाद बदली हुई वैश्विक परिस्थितियों में भारत को अफरीका और मिडल इस्ट रीजन में भी गेहु निर्यात के लिए बजार मिलने की पूरी-पूरी संभावना है ब्यूर्ट पोर्ट, मार्केट टाइम्स, टीवी चाहे कपड़े हो, ग्रोसरीज हो, दवाईया हो, या हो कोई भी घर का अन्यस समान और आपको चाहिए हो इंस्टेंट डिलीवरी अभी डाउनलूड करिए बिग ब्लिस एप, बिग ब्लिस एप पहुँचाएगा सारा समा दस मिनट में बिग ब्लिस एप है खुशियों की अपनी दुकार